मंजिलें यूं ही नहीं मिलती राही को, मंजिलें यूं ही नहीं मिलती राही को, जुनून सा दिल में जगाना पड़ता है। पूछा चिड़िया से कि घोंसला कैसे बनता है, पूछा चिड़िया से कि घोंसला कैसे बनता है, वो बोली कि तिनका तिनका उठाना पड़ता है। मैं vishal mahajan स्वागत करता हूं आप सबका आपके channel Sai academy 4 all में। आज की वीडियो में मैं एक सच्ची स्टोरी, एक छोटी सी स्टोरी, एक छोटी सी बच्ची की आपको सुनाना चाहता हूं। उस बच्ची ने अपने ऊपर जितनी भी मुसीबतें आए, उसने उस मुसीबतों का डट के सामना किया। और जब उसने देखा कि ये मुसीबतें जो कोविड के टाइम पे उसके पूरे परिवार पर और उस पे आई, उसने जब अपनी मजबूरी और अपने सपनों के बीच में डिफरेंस देखा तो उसने पाया कि मेरी जो मजबूरियां हैं वो बहुत छोटी है मेरे सपनों के आगे। हम हमेशा ज़िंदगी में क्या देखते हैं कि मेरी मजबूरी बहुत बड़ी है, मेरे पास तो ये भी प्रॉब्लम है, मेरे पास वो भी प्रॉब्लम है, लेकिन कभी हम सोल्यूशन पे ध्यान नहीं देते, ना अपने सपनों के बारे में उस टाइम सोचते। सिर्फ हम एक ही चीज़ बोलते हैं कि ये मजबूरी मेरी ज़िंदगी में है, ये दिक्कत है मेरी ज़िंदगी में, लेकिन उसका सोल्यूशन क्या हो सकता है इसके बारे में नहीं सोचते। लेकिन इस बच्ची ने इस बारे में सोचा कि मेरी ज़िंदगी में ये ये मजबूरियाँ तो है, लेकिन अगर मैं इन मजबूरी को ख़त्म कर दूँ और इसके सोल्यूशन पर वर्क करूँ कि इनको कैसे ख़त्म करना है, तो मैं अपने सपनों की को पा सकती हूँ, अचीव कर सकती हूँ। शायद उस बच्ची के दिमाग में एक बात चल रही थी, मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। तो उसने कोशिश करने की ठानी और उस बच्ची का नाम है तुलसी, जो जमशेदपुर की रहने वाली है। जब मुसीबत आई कि कोविड का समय आया, सारे के सारे आपको पता है स्कूल बंद हो गए, लगभग लगभग एक साल से ज़्यादा हो चुका है, सारे स्कूल बंद हो गए और उस बच्चे की पढ़ाई भी बंद हो गई और online education start हो गया सिस्टम। लेकिन उस बच्ची के परिवार में बहुत मुसीबतें थी, माँ बाप बहुत छोटे लेबर का काम करते थे और उस पूरे परिवार के पास किसी के पास भी स्मार्टफोन नहीं था। इसी वजह से ये बच्ची एक साल से पढ़ाई नहीं कर पा रही थी ढंग से। तो इस बच्ची ने क्या सोचा कि भैया मुझे तो एक मोबाइल फ़ोन चाहिए, लेकिन परिवार के ऐसे हालात थे कि कामकाज भी नहीं था कोविड की वजह से, तो पैसे भी नहीं थे। तो इसने क्या डिसीज़न लिया कि अब मुझे कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि जब भी हमारे पास मुसीबत आती है हमारे पास दो ही रास्ते होते हैं, जहाँ तो उस मुसीबत से हम भाग ले कि मुझे इस मुसीबत से नहीं लड़ना है, जैसे ज़िंदगी चल रही है वैसे चलते रहने दे। जहाँ हम उस मुसीबत से लड़ने के लिए हम उसमें भाग ले। तो उसने उस मुसीबत से लड़ने के लिए भाग लेने की सोची, उसके सल्यूशन पे वर्क करने की सोची। क्यों? अपनी पढ़ाई के लिए, अपनी एजुकेशन के लिए। और उस बच्ची का नाम है तुलसी। जब इसने देखा कि मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं है, मेरे परिवार के पास पैसे नहीं है, लेकिन अगर आप जनरली देखें तो आज के टाइम में बहुत सारे बच्चे आपको ऐसे मिल जाएंगे, पढ़े लिखे बच्चे, जिनके पास सब फैसिलिटीज़ है, फ़ोन भी है, अच्छे टैबलेट भी है, अच्छे पीसी भी है, लेकिन वो तब भी बहाना मारते हैं पढ़ाई ना करने का। लेकिन इस बच्चे के पास कुछ भी नहीं था, तब भी इसने सोची कि मुझे पढ़ना है, क्योंकि मेरे सपने सिर्फ और सिर्फ मेरे पढ़ाई करने से पूरे हो सकते हैं और मुझे वो पूरे करने हैं। इसके लिए इसने ठाना कि ये आम बेचेगी अपनी छुट्टियों में, सड़क के किनारे बैठ के इसने आम बेचना स्टार्ट किया कि अगर जितने भी पैसे मैं इससे कमाऊंगी तो मैं उन पैसों से मैं अपने लिए एक छोटा सा स्मार्टफोन ले पाऊँ और पढ़ाई को कंटिन्यू कर पाऊँ। लेकिन आपको पता है मुसीबतें इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होती। जब इसने आम बेचना स्टार्ट किया, छोटी सी बच्ची सड़क के किनारे थोड़े से आम लेके बैठ गई, तो लोग फिर भी इससे आम नहीं खरीदते थे। लेकिन कहते हैं ना कि जब हम कुछ चाहते हैं तो सब कुछ मिलता है हमें। एक व्यक्ति इसके पास आया आम खरीदने के लिए, उसने वैसे ही इससे पूछ लिया, बेटा हम स्कूल नहीं जाते, आप आम क्यों बेच रहे हो इतने छोटे? तो इसने जवाब दिया कि साहब मैं आम इसलिए ही बेच रही हूँ ताकि मैं स्कूल की पढ़ाई को कंटिन्यू कर पाऊँ। तो उसने पूछा कि ऐसा कैसे होगा? तो उसने बताया कि जब मेरे ये आम बिक जाएंगे, सारे आम मैं बेचूंगी कुछ दिनों में, तो मैं जो पैसा बचेगा मैं उससे एक अच्छा सा स्मार्टफोन खरीदना चाहती हूँ ताकि मैं पढ़ाई को कंटिन्यू कर पाऊँ और आगे की अपने सपनों को पूरा कर पाऊँ। तो उस व्यक्ति ने इसका एक वीडियो बना लिया और वो वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हो गया। अब जब वायरल हुआ तो बहुत से लोगों ने इस वीडियो को देखा और मुंबई के बिजनेसमैन मिस्टर हेटे ने उस वीडियो को जब देखा और इस लड़की का ये देखा, जुनून देखा अपनी पढ़ाई को लेके, तो वो आगे आए और उन्होंने इस लड़की के बारह आम, सिर्फ बारह आम, फिर बोल रहा हूँ सिर्फ बारह आम को खरीदा। अब आप बोलोगे सिर्फ बारह आम खरीदने से इस लड़की का क्या हुआ होगा, क्या सारी मुसीबतें ख़त्म हो गई होगी? बिल्कुल हो गई होगी, क्योंकि जिसका कोई नहीं होता उसका ऊपर वाला ज़रूर होता है। उसने चाहत थी उसके पढ़ने की, तो कोई ना कोई तो वो भेजेगा उसको मदद करने के लिए। तो मिस्टर हेटे ने इसके बारह आम एक लाख बीस हज़ार में खरीद लिए, मतलब हर आम की कीमत दस हज़ार रुपये लगाई और इस लड़की के बारह आम एक लाख बीस हज़ार में खरीदे।
और आज ये बच्ची एक अच्छा स्मार्टफोन और साथ के साथ उन्होंने इसका पूरे साल का रिचार्ज भी कराया और आज ये बच्ची अपनी क्लासेस को अटेंड कर पा रही। कहते हैं ना, अगर किसी चीज़ को दिल से चाहो तो पूरी कायनात उसे तुमसे मिलाने की कोशिश में लग जाती है। तो यही इस बच्ची के साथ हुआ और आज ये बड़े आराम से पढ़ पा रही है। क्यों? क्योंकि इसके दिल में चाहत ही पढ़ने की। तो आज से ही आपको भी ये देखना है कि आपकी मजबूरियां बड़ी है कि आपके सपने बड़े हैं, आपकी दिक्कतें बड़ी है कि आपके परिवार की खुशी बड़ी है, ये आपको देखना है। और अगर आपको लगता है कि आपके सपने बड़े हैं तो आज से ही आपको अपनी मजबूरियों पे काम करना पड़ेगा ताकि हम ज़िंदगी में कामयाब बन सके, एक अच्छे इंसान बन सके।